Welcome back to working thoughts. आज इस सेशन में झारखंड जीएस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे। पिछले सेशन में हमने शंख नदी और दक्षिणी कोयल के कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को देखे थे। आज के सेशन में एक इम्पॉर्टेंट रिवर है स्वर्ण रेखा नदी, और आज हम उसी के एमसीक्यू को देखेंगे। तो स्वर्ण रेखा नदी जो है ये दक्षिणी पूर्वी अपवाह तंत्र का हिस्सा है। हमने पिछले सेशन में देखा था कि झारखंड में पांच अपवाह तंत्र हैं, जिसमें से एक दक्षिणी पूर्वी अपवाह तंत्र भी है और <clears throat> स्वर्ण रेखा नदी जो है दक्षिण पूर्वी अपवाह तंत्र का हिस्सा है। तो क्वेश्चन में कह रहा है, पहला क्वेश्चन है कि झारखंड की एकमात्र नदी जो स्वतंत्र रूप से समुद्र में या फिर हम बोल सकते हैं कि बंगाल की खाड़ी में गिरती है, <clears throat> तो वो कौन सी नदी है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा स्वर्णरेखा नदी। स्वर्णरेखा नदी या फिर दक्षिणी कोयल नदी का ओरिजिन, दोनों का ओरिजिन जो है उद्गम स्थल सेम है। उद्गम कहाँ से होता है? तो ये हो गया नगड़ी गांव, रानी चुआ, ठीक है, रानी चुआ। और ये कहाँ पर पड़ता है? रांची जिला में पड़ता है, ठीक है, रांची जिला या फिर हम रांची प्लेट्यू या फिर रांची पठार कह सकते हैं, ठीक है। और ये जो है रांची से डिस्टेंस कितना है लगभग इसका 15 किलोमीटर की दूरी पर है, 15 किलोमीटर की दूरी पर है, ठीक है। अब इसका जो मुहाना है, ये मुहाना कहाँ पर है? अगर हम मुहाने की बात करेंगे, ये तो दोनों का उद्गम स्थल है, लेकिन स्वर्ण रेखा नदी का जो मुहाना है ये कहाँ है? ये है बालासोर, बालासोर, ठीक है। कहाँ पर पड़ता है? उड़ीसा में। और एग्जैक्ट अगर जगह की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा? चौमुखा गांव, चौमुखा गांव, ठीक है, चौमुखा गांव। और यहीं पर ये जो है बंगाल की खाड़ी या फिर समुद्र में मिल जाती है, चौमुखा गांव, ठीक है। और यहाँ पर ये क्या होता है? बे ऑफ बंगाल, यानी कि बंगाल की खाड़ी में जो है मिल जाती है, समुद्र में मिल जाती है। तो ये जो है झारखंड की एकमात्र ऐसी नदी है जो बिना किसी अन्य नदी के सहायता से जो है समुद्र तक पहुंचती है। ठीक, अब दक्षिणी कोयल का अगर हम बोलेंगे तो ये दक्षिणी कोयल क्या है कि बाद में शंख नदी से मिलकर ब्राह्मणी नदी बन जाती है। और शंख नदी और दक्षिणी कोयल नदी का जो मिलन होता है ये कहां पर? वेद व्यास संगम जो कि राउरकेला के पास है वहां पर होता है। ठीक, अब यहां पर है नॉर्थ कोयल रिवर, उत्तरी कोयल रिवर। तो इसका जो ओरिजिन है यानी कि उद्गम है ये कहां पर है? ये है गुमला के पास, गुमला चैनपुर। ठीक है, और ये कटुआ के पास पड़ता है, गुमला चैनपुर। और इसका जो मुहाना होगा जहां पर ये किस नदी से मिलती है, इसका जो मुहाना होगा ये कहाँ होगा? सोन नदी। ठीक है, तो ये जो है सोन नदी से जाकर जो है मिल जाती है। ठीक है, सोन नदी से जाकर ये मिल जाती है। अब देखिए नेक्स्ट यहां पर क्या होगा, मयूराक्षी नदी। तो मयूराक्षी नदी को जो हम लोग मोर नदी के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, इसका जो उद्गम है ये कहाँ से होता है? त्रिकुट पहाड़ी से होता है, त्रिकुट पहाड़ से होता है, जो कहाँ पर? देवघर जिला में पड़ता है। अब ये पहाड़ी देवघर, ये जो नदी है देवघर से निकलकर दुमका होते हुए वेस्ट बंगाल में प्रवेश करती है। दुमका में जो है इसी नदी के किनारे हिजला मेला लगता है और ये दुमका होते हुए वेस्ट बंगाल में प्रवेश करती है और किससे मिल जाती है? हुगली से, हुगली से मिल जाती है कोलकाता, कोलकाता में हुगली से मिल जाती है। ठीक है, कोलकाता होना चाहिए, कोलकाता। ठीक है, तो इसका correct answer option number B होगा। स्वर्ण रेखा नदी भारत के किन राज्यों से होकर गुजरती है? तो स्वर्ण रेखा नदी जो है भारत के तीन राज्यों से होकर गुजरती है। पहला क्या हो गया? झारखंड, और झारखंड में रांची से निकला, फिर सराय केला खरसावां में घुसा, फिर कहाँ होगा? ईस्ट सिंहभूम होगा, पूर्वी सिंहभूम, ठीक है, पूर्वी सिंहभूम। और उसके बाद ये झारखंड से बाहर निकल जाता है, फिर वेस्ट बंगाल में झारग्राम, और ये जो झारग्राम है इसका जो ये कौन सा इलाका है? वेस्ट मिदनापुर, वेस्ट मिदनापुर यानी कि पश्चिमी मिदनापुर का क्षेत्र को हम लोग झारग्राम बोलते हैं। और फिर कहाँ पर? उड़ीसा, बालासोर, ठीक है, और यहीं पर जो है चौमुखा गांव, ठीक है। तो कौन कौन सा? झारखंड, तीन राज्य से झारखंड, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा। तो झारखंड, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। कीर्तनिया बंदरगाह कहाँ है? तो देखिए ये जो है नदी, ये रांची से निकला, रांची से निकल के सरायकेला घुसा, सरायकेला से घुसा के सरायकेला से निकलकर जो है ईस्ट सिंहभूम, ठीक है, ईस्ट सिंहभूम से होके जो है ये क्या हो गया? झारग्राम, वेस्ट बंगाल, और फिर वहां से क्या हो गया? बालासोर, बालासोर, और ये कौन सा जगह हो गया? उड़ीसा का। और यहाँ पर पड़ता है चौमुखा गांव, और यहीं पर इसी पर जो है क्या है? कीर्तनिया पोर्ट पड़ता है, ठीक है, कीर्तनिया पोर्ट, कीर्तनिया बंदरगाह, ठीक है, कीर्तनिया बंदरगाह जो है इसी चौमुखा गांव के पास है, जहां पर ये नदी जो है स्वर्ण रेखा नदी किससे आकर मिलती है? बंगाल की खाड़ी से। अब यहाँ पर जो है एक डैम है, ठीक है, इस डैम को क्या बोलते हैं? गालूडीह डैम, गालूडीह डैम, ठीक है। गालूडीह डैम जो है ये कहाँ पर पड़ता है? उड़ीसा में पड़ता है, ठीक है। गालूडीह डैम कहाँ पर पड़ता है? किस नदी पे? स्वर्ण रेखा नदी पे, और चौमुखा गांव से पहले पड़ता है, उड़ीसा में पड़ता है गालूडीह डैम, उड़ीसा में पड़ता है, ठीक है, ठीक। उसके बाद क्या है, तो ये कहाँ हो गया? कीर्तनिया बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? तो ये कहाँ पर स्थित है? ये उड़ीसा में स्थित है। ठीक है, तो इसी जगह पर जो है सरायकेला में भी एक चांडिल डैम पड़ता है। कौन सा? चांडिल डैम, इसी नदी पर पड़ता है चांडिल डैम सरायकेला में। झारखंड में स्वर्ण रेखा नदी का अपवाह क्षेत्र कितना है? तो झारखंड में पूछ रहा है, ये जो है इसका करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा? तेरह हजार एक सौ तिरानवे किलोमीटर। तेरह हजार एक सौ तिरानवे किलोमीटर जो है ये पड़ता है। ठीक है, तेरह हजार एक सौ तिरानवे किलोमीटर जो है इसका अपवाह क्षेत्र पड़ता है। उन्नीस हजार दो सौ छियानवे किलोमीटर जो है इसका टोटल अपवाह क्षेत्र है, अपवाह क्षेत्र है। झारखंड में कितना पड़ता है? तेरह हजार एक सौ तिरानवे किलोमीटर। और फिर अगर हम बात करेंगे तो ये जो है किसका पड़ता है, फिर कहाँ से गुजरता है? झारखंड के बाद उड़ीसा आया, और उड़ीसा के बाद कहाँ, झारखंड के बाद जो है वेस्ट बंगाल आया, और फिर कहाँ आएगा? उड़ीसा आएगा। ठीक है, तो ज्यादा वाला जो है किसका होगा? उड़ीसा का होगा। तो ये का किसका होगा? वेस्ट बंगाल का। ठीक है, ये किसका हो गया है? वेस्ट बंगाल का। और ये तीन हजार एक सौ चौदह किलोमीटर जो होगा ये किसका अपवाह क्षेत्र है? उड़ीसा का है। ठीक है, और दो हजार नौ सौ two thousand nine hundred eighty nine kilometre square जो है वे वेस्ट बंगाल में इसका अपवाह क्षेत्र है। तो झारखंड में कितना है? तेरह हजार एक सौ तिरानवे किलोमीटर, और टोटल पूछेगा तो उन्नीस हजार दो सौ छियानवे किलोमीटर। ठीक, स्वर्ण रेखा नदी की कुल लंबाई कितनी है? देखिए अगर टोटल लेंथ की बात की जाए तो टोटल लेंथ कितना हो गया? तीन सौ पंचानवे किलोमीटर। ठीक है, और झारखंड में बात किया जाए तो 269 किलोमीटर झारखंड में है, और 62 किलोमीटर जो है किसमें है? उड़ीसा में है। और वेस्ट बंगाल में कितना है? 64 किलोमीटर। ठीक है, वेस्ट बंगाल में कितना है? 64 किलोमीटर, और 62 किलोमीटर जो है किसमें है? उड़ीसा में है। ठीक है, ये टोटल लंबाई हुआ, तो टोटल कितना हो गया? तीन सौ पंचानवे किलोमीटर मेरा करेक्ट आंसर होगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि झारखंड की दूसरी सबसे बड़ी जलप्रपात किस नदी के किनारे? देखिए, अगर झारखंड की बात करें तो झारखंड की जो सबसे बड़ी जलप्रपात है, सबसे बड़ी वाटरफॉल है, जलप्रपात है, वो कौन सा है? ये हो जाएगा बूढ़ा घाघ। क्या हो जाएगा? बूढ़ा घाघ, या फिर इसको क्या बोलते हैं? लोध घाघ बोलते हैं, या फिर लोधा घाघ बोलते हैं, लोधा घाघ बोलते हैं। ठीक है, ये सभी जो है सेम ही है। ठीक, और ये जो है कहाँ पर? लातेहार में पड़ता है, लातेहार डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। ठीक है, लातेहार डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। और ये कौन सी है, किस नदी पे? बूढ़ा नदी पे पड़ता है। और बूढ़ा नदी किसकी सहायक नदी है? उत्तरी कोयल की सहायक नदी है, की सहायक नदी है। बट यहाँ जो बात हो रही है ये किसकी हो रही है? दूसरी सबसे बड़ी, दूसरी सबसे बड़ी वाटरफॉल की। तो झारखंड की जो दूसरी सबसे बड़ी वाटरफॉल है ये कौन है? हुंडरू वाटरफॉल है, हुंडरू वाटरफॉल है। तो हुंडरू वाटरफॉल किस नदी पर है? स्वर्ण रेखा नदी पर। ठीक है, और इसकी जो हाइट है 98.7 मीटर है, लगभग जो है 320 कितना है फीट है। ठीक है, लगभग 320 फीट। और ये कितना ninety eight point, ninety seven point eight metre, ninety seven point eight metre, ninety seven point eight metre इसकी हाइट है। और फीट में लेंगे तो कितना होएगा? 320 फीट होगा। ठीक है, और ठीक है, और इसी में जो है मिदु वाटरफॉल भी है, मिदु वाटरफॉल बोलिए आप, इसी नदी में जो है मिदु वाटरफॉल भी है। ठीक है, यानी हुंडरू वाटरफॉल और मिदु वाटरफॉल भी जो है इसी नदी का जो है हिस्सा है। किसमें है? स्वर्ण रेखा में, नदी में है। ठीक है, इस नदी में जो है एक मेला लगता है, कौन सा? हरिहर मेला लगता है। मेला का नाम क्या है? हरिहर मेला लगता है। ठीक है, अगर बोलेंगे सूर्य मंदिर, ठीक है, तो सूर्य मंदिर जो है और इसी नदी के किनारे है सूर्य मंदिर, ठीक है। सूर्य मंदिर भी जो है इसी नदी के किनारे है, ठीक, समझ में आ गया। तो किस नदी के किनारे है? तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? स्वर्ण रेखा नदी के किनारे है, ठीक। इसको नोट डाउन कीजिए। फिर नेक्स्ट में और भी ऑप्शन देखते हैं, जुमार नदी। तो जुमार नदी जो है ये इसकी सहायक नदी है, सहायक नदी है किसकी? स्वर्ण रेखा की, ठीक है, स्वर्ण रेखा की सहायक नदी है। इसका जो ओरिजिन है ये क्या है? कांके डैम है। कांके डैम से जो है जुमार नदी निकलती है और इसकी जो लंबाई है ये कितनी है? थर्टी किलोमीटर है। तीस किलोमीटर जो है इसकी लंबाई है जुमार नदी की, ठीक। नेक्स्ट क्या हो गया? राड़ू नदी हो गया। तो राड़ू नदी को जो है ये भी क्या है? राड़ू नदी ये सहायक नदी है स्वर्ण रेखा की, सहायक नदी है किसका? स्वर्ण रेखा का सहायक नदी है, ठीक। और ये जो है इसका ओरिजिन जो है ये कहाँ पड़ता है? ये होरहाप रांची, यानी कि एक रांची में जगह है होरहाप, वहीं पर पड़ता है, होरहाप रांची में पड़ता है। इसमें जो इंपॉर्टेंट वाटरफॉल क्या है? गौतम धारा, ठीक है, गौतम धारा वाटरफॉल, क्योंकि यहाँ पर गौतम बुद्ध ने स्नान किया था ऐसा साक्ष्य मिलता है, इसलिए इसको जो है गौतम धारा वाटरफॉल के नाम से भी जाना जाता है। और एक है गौतम घाघ वाटरफॉल। गौतम घाघ वाटरफॉल कहाँ पे है? ये लातेहार डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, ठीक है। तो गौतम धारा जो है ये जोन्हा वाटरफॉल का दूसरा नाम है, जोन्हा वाटरफॉल। और इसमें और कौन सा वाटरफॉल है? इसमें जो है सीता वाटरफॉल है, सीता वाटरफॉल, और इसको जो है लोअर सीता वाटरफॉल भी कहते हैं। एक लोअर सीता वाटरफॉल है, एक अपर सीता वाटरफॉल है। तो जो लोअर सीता वाटरफॉल है वो कहां पर है? ये यहीं पर है, ठीक है। और ये जोना नदी के जो है, जोना वाटरफॉल के नजदीक में ही है लोअर वाला। अच्छा, ये सभी जो है ज्यादा वाटरफॉल कहाँ पर है? रांची में, ठीक है। रांची में सबसे ज्यादा वाटरफॉल है, इसलिए इसको जो है झरनों का शहर बोलते हैं, झरनों का शहर कहा जाता है। रांची को जो है झरनों का शहर कहा जाता है, सिटी ऑफ वाटरफॉल्स, ठीक है, क्योंकि यहाँ सबसे ज्यादा जो है झरना देखने को मिलता है, ठीक। इसके अलावा जो है कांची नदी में भी है वाटरफॉल। कौन सा वाटरफॉल है कांची नदी में? इसको गौतम, सॉरी, इसको क्या बोलते हैं? दसम वाटरफॉल बोलते हैं, दसम वाटरफॉल बोलेंगे। और दसम वाटरफॉल को ही जो है अलग-अलग नाम से जानते हैं, चूंकि ये दसम गढ़ में है इसलिए दसम गढ़ वाटरफॉल बोलेंगे, ठीक है। इसको जो है द सॉन्ग वाटरफॉल बोलेंगे, द सॉन्ग वाटरफॉल के नाम से भी ये जो है जाना जाता था। इस बार जो क्वेश्चन आया था सीजीएल में, तो ये द सॉन्ग वाटरफॉल का वहां पर चर्चा किया गया था, ठीक है। इसलिए दसम वाटरफॉल को द सॉन्ग वाटरफॉल भी कहा जाता है, ठीक है। तो कांची नदी, तो ये भी जो है किसका सहायक नदी है? स्वर्णरेखा की सहायक नदी है, ठीक है। देखिए राड़ू नदी प्लस कांची नदी, इसका जो संगम होता है, मिलन होता है, ये कहां पर होता है? मुरी के नजदीक। मुरी कहां पर पड़ता है? रांची के पास पड़ता है। तो मुरी के नजदीक इन दोनों का जो है संगम होता है। और ये जो है स्वर्ण रेखा में मिलने से पहले जो है आपस में मिल जाता है, ठीक है। यानी स्वर्ण रेखा में मिलने के पहले जो है दोनों नदियां आपस में मिल जाती है, ठीक। और ये जो है दोनों जो है संगम है कहां पर? ये अगर बोलिएगा तो झारखंड और ये वेस्ट बंगाल का क्या पड़ता है? बॉर्डर एरिया पड़ता है, बॉर्डर एरिया जो है पड़ता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? स्वर्णरेखा नदी। और कौन सा वाटरफॉल ये हो गया? हुंडरू वाटरफॉल।
ठीक है, हुंडरू वाटरफॉल। अच्छा, कांची नदी में और एक वाटरफॉल है, इसको क्या बोलते हैं? Remix waterfall. Remix waterfall, दो वाटरफॉल हो गया और एक दो दसम वाटरफॉल और रिमिक्स वाटरफॉल। कांके डैम से निकलने वाली नदी का नाम क्या है? तो ये कौन सा नदी होगा? जुमार नदी। इसकी लंबाई कितनी होगी? 30 किलोमीटर। और ये जो है इसका ओरिजिन कहाँ पर होगा? कांके डैम में। ठीक है, ओरिजिन तो क्या हो जाएगा? कांके डैम। यहाँ पर दिया गया है कांके डैम। अब देखिए कोकरो नदी जो है, करकरी नदी यदि अलग है, कोकरो नदी अलग है। कोकरो नदी जो है ये कोकरो डैम से निकलती है, ठीक है, और ये किसकी सहायक नदी है? राड़ू की सहायक नदी है। ठीक है, ये नदी जो है इसका से निकलती है। ठीक है, और ये क्या हो गया? राड़ू नदी की सहायक नदी है। सीता लोअर सीता वाटरफॉल के जस्ट बाद में मिलती है। यानी कि जैसे सीता वाटरफॉल आता है तो उसके बाद में जो है, जैसे ये मान लीजिए राड़ू नदी निकला, ये सीता वाटरफॉल हो गया, और यहाँ पर जाके जो है ये कोकरो नदी मिलती है, कोकरो नदी जो है मिलती है। और ये कोकरो नदी जो है, जैसे ये क्या है, स्वर्ण रेखा है नदी है, तो और इधर से जो है कांची नदी आपस में मिल लगता है कि जाके मिल जाता है। ठीक है, बहुत नज़दीक में जाके जो है मिलता है। ठीक है, तो ये कौन सा राड़ू नदी है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर क्या है, ये समझ में आ गया। यहाँ पे और कुछ पॉइंट हैं।
ये समझ में आ गया ना। इसके बाद जो है जस्ट जो है ये सीता वाटरफॉल के, लोअर सीता वाटरफॉल के बाद में जो है मिलती है। नेक्स्ट यहाँ पर पॉइंट क्या है, फिर हो गया करकरी नदी। तो करकरी नदी जो होता है ये बिरहू डैम से निकलती है और इसमें जो है डक वाटरफॉल है। कौन सा? डक्स वाटरफॉल इसको बोला जाता है, ठीक है। डक वाटरफॉल जो है करकरी नदी है और करकरी नदी भी जो है स्वर्ण रेखा का सहायक नदी है, लेकिन ये सभी नदियां जो है दाईं ओर से स्वर्ण रेखा में मिलती है, ठीक है। और ये देखिए बमनी नदी है जो कि बाईं ओर से ओर से कहां पर स्वर्ण रेखा में मिलती है, बाईं ओर की नदी, ठीक है। ये स्वर्ण रेखा का जो है ये भी सहायक नदी है और ये बाईं ओर की जो है नदी है। ये कहां से निकलती है? ये वेस्ट बंगाल से निकलती है, ठीक है। देखिए बाईं ओर से जो है और एक नदी है जिसको क्या बोलते हैं, डुलुंग नदी, ठीक है, डुलुंग। ये डुलुंग नदी जो है ये बाईं ओर से मिलने वाली सबसे बड़ी सहायक नदी है, बाईं ओर से मिलने वाली सबसे बड़ी सहायक नदी है नदी है, ठीक है। और ये कहां पर मिलती है? झारग्राम, ठीक है। और ये कहां से? वेस्ट बंगाल से जो है ये निकलती है। झारग्राम में स्वर्ण रेखा से जो है इसका मीटिंग होता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? कांके डैम से कौन सा जुमार नदी निकलता है, ठीक है। नेक्स्ट हो गया कि निम्न में से कौन सी स्वर्ण रेखा नदी की सहायक नदी है? तो राड़ू नदी है, कांची नदी है, कोकरो नदी है, करकरी नदी है। तो ये सभी जो है जैसे राड़ू नदी, कांची नदी, कोकरो नदी, करकरी नदी, ये जो है दाईं ओर से मिलती है, दाईं ओर से, ठीक है, दाईं ओर से। और ये जो है बामनी यानी कि बमनी, इसको क्या लिखा जाता है? बमनी, अभी जो हमने डिस्कस किया वो बमनी नदी हो गया। तो रोरो नदी ये भी क्या है, सहायक नदी है। हरमू नदी भी सहायक नदी है, खरकई नदी भी सहायक नदी है, बमनी भी, संजय नदी भी सहायक नदी है, डोरंडा नदी भी सहायक नदी है, डुलुंग नदी भी सहायक नदी है, गुदरू नदी भी सहायक नदी है। तो इसमें से जितना भी नदी दिया गया है सब क्या है, सहायक नदी है। सभी नदी जो है सहायक नदियां हैं। तो देखिए इसमें जो है सभी नदियां क्या है, सहायक नदियां हैं। अच्छा, रोरो नदी के बारे में आपने सुना होगा। रोरो नदी में ये युद्ध हुआ था अंग्रेजों और हो जनजाति के बीच में, ठीक है। हो जनजाति और अंग्रेजों के बीच में यहीं पर लड़ाई लड़ी गई थी, ठीक है। हो ट्राइब्स वर्सेस अंग्रेज का युद्ध हुआ था, ठीक है। फिर यहां पर क्या है, डुलुंग नदी के बारे में हमने बता दिया कि ये जो है बाईं ओर से मिलने वाली सबसे बड़ी जो है सहायक नदियां हैं। कौन सा नदी है, डुलुंग नदी। डोरंडा नदी भी है, संजय नदी भी है, ठीक है, संजय नदी भी है। फिर हरमू नदी, हरमू नदी ये भी क्या है, ये रांची से निकलकर, इसका ओरिजिन कहाँ है, रांची में। रांची से निकलकर जो है रांची में ही स्वर्ण रेखा से मिल जाती है, ठीक है। हरमू नदी जो है रांची से निकलकर रांची में ही स्वर्ण रेखा से मिल जाती है, ठीक। और ये कहां पर मिलती है, अब बताइए ये कहां पर मिलती है? हरमू नदी जो है रांची से निकलता है और रांची में ही स्वर्ण रेखा से मिल जाती है, ठीक है। फिर यहां पर देखिए और नदी की तो चर्चा ऑलरेडी हम कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी।
झारखंड के राड़ू नदी पर बनने वाले कौन से जलप्रपात हैं? तो राड़ू नदी जो है ये स्वर्ण रेखा की सहायक नदी है और इसमें जोन्हा वाटरफॉल भी बनता है, सीता वाटरफॉल भी बनता है, ठीक है। और जोन्हा वाटरफॉल को जो है हम गौतम धारा वाटरफॉल बोलते हैं, गौतम धारा वाटरफॉल भी कहा जाता है, ठीक है। गौतम घाघ एक है, गौतम घाघ है, ये बिल्कुल अलग है। गौतम घाघ कहाँ पर है? लातेहार में है, ठीक है। गौतम घाघ कहाँ पर है? लातेहार में पड़ता है। तो ये दोनों है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. देखिए दसोंग जलप्रपात ये जो है दसम जलप्रपात को बोलते हैं, ठीक है। ये कहाँ पर है? कांची नदी पर है, नदी पर है, ठीक। कांची नदी पर बनने वाले दसम जलप्रपात को अन्य किस नाम से जाना जाता है? इसको दसोंग जलप्रपात भी बोलते हैं, दासोम जलप्रपात भी, दासमगढ़, चूंकि जहां पर जगह है उसको दासमगढ़ बोलते हैं, तो दासमगढ़ जलप्रपात के नाम से भी जाना जाता है। तो ये तीनों का नाम जो है सत्य है, तो ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट आंसर, ठीक है। और करकरी नदी स्वर्ण रेखा नदी से किस स्थान पर मिलती है? तो करकरी नदी जो है स्वर्ण रेखा नदी से जो है कहाँ पर मिलती है? सरायकेला खरसावां में जो है गालूडी डैम के जस्ट पहले मिलती है। कहाँ, सॉरी चांडिल डैम के जस्ट पहले मिलती है। देखिए ये करकरी नदी है, ये कहाँ से निकलती है? ये रांची से निकलती है, ठीक है। रांची से ये कहाँ गया? ये खूंटी गया, और खूंटी से कहाँ गया? सरायकेला खरसावां गया, ठीक। और ये मान लीजिए ऐसे है, ये क्या है? चांडिल डैम है, ठीक है, चांडिल डैम है। तो यहाँ पर जो है ये नदी मिलती है। ये कौन सी नदी हो गई? करकरी नदी, करकरी नदी हो गया। इसी में जो है कौन सा डक्स वाटरफॉल है, डक्स वाटरफॉल है। और ये कौन सी नदी हो गया? ये स्वर्ण रेखा नदी हो गया, ठीक है, स्वर्ण रेखा नदी हो गया। तो ये कहाँ पर पड़ता है चांडिल डैम? ये सरायकेला खरसावां में पड़ता है, ये जो है कहाँ पड़ता है? सरायकेला खरसावां पड़ता है। तो इसका ओरिजिन रांची से होता है, रांची से फिर खूंटी जाता है, खूंटी से सरायकेला खरसावां जाता है, ठीक है। और ये बालासोर क्यों इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर जो है क्या है, कीर्तनिया पोर्ट है, कीर्तनिया पोर्ट है यानी कीर्तनिया बंदरगाह है। और स्वर्ण रेखा का जो है ये, ये मुहाना है, ठीक है। स्वर्ण रेखा का ये मुहाना के पास पड़ता है। कौन सा पड़ता है? चौमुखा गांव। स्वर्ण रेखा में बाईं ओर से आकर मिलने वाली जो है कौन सी नदी है? बाईं ओर से मिलने वाली दो नदियां हैं, इंपॉर्टेंट दो नदी है। एक तो हो गया बमनी नदी और दूसरा क्या हो गया, डुलुंग नदी, ठीक है, डुलुंग नदी। ये दोनों जो है बाईं ओर से आके मिलती है, मिलती है, ठीक है। ये कहाँ पर? बाईं ओर से मिलती है और दोनों जो है वेस्ट बंगाल से निकलती। और ये जो है स्वर्ण रेखा में किससे में कहाँ पर मिलती है डुलुंग नदी? झारग्राम के पास। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त दोनों। खरकई नदी भी दिया है, तो खरकई नदी जो है ये कहाँ से मिलती है? दाईं ओर से मिलने वाली सबसे बड़ी सहायक नदी है, दाईं ओर से मिलती, ठीक है, दाईं ओर से मिलती। और ये जो है स्वर्ण रेखा की सबसे बड़ी सहायक नदी नदी है, ठीक है। इसका उद्गम कहाँ है? सहायक नदी है तो मिलती है ना, कहाँ पर मिलती है? मुहाना कहाँ हो गया? ये मुहाना कहाँ हो गया? ये हो गया सोनारी, सोनारी का दो मुहानी, इसको बोला जाता है दो मुहानी, ठीक है, दो मुहानी। अच्छा, ये नदी जो है कहाँ से निकलती है? ये स्वर्ण रेखा जो नदी है ये कहाँ से निकलती है? खरकई नदी ये निकलती है मयूरभंज से, मयूरभंज ये कहाँ पड़ता है? उड़ीसा में पड़ता है। और मयूरभंज से कहाँ पर जाता है ये? वेस्ट सिंहभूम जाता है। ठीक है, वेस्ट सिंहभूम जाता है, पश्चिमी सिंहभूम। वहां से फिर ये कहाँ जाता है? सरायकेला खरसावां, फिर ईस्ट सिंहभूम में, ईस्ट सिंहभूम में, इन सिंहभूम में कहाँ पर? जमशेदपुर। इस सिंहभूम में जमशेदपुर में जो है मिलती है। ठीक है, जमशेदपुर में जो होता है किससे मिलता है? स्वर्ण रेखा से मिलता है। ठीक है, ये मयूरभंज उड़ीसा से निकलती है, फिर वेस्ट सिंहभूम जाता है यानी कि पश्चिमी सिंहभूम, फिर पश्चिमी सिंहभूम से सरायकेला खरसावां, फिर पूर्वी सिंहभूम में जमशेदपुर से, पूर्वी सिंहभूम में जो है कहाँ पर? जमशेदपुर में ये स्वर्ण रेखा नदी से जो है मिल जाती है। स्वर्ण रेखा नदी में जो है दाएं ओर से मिलने वाली नदी कौन सी है? दाएं ओर से नदी मिलने वाली, देखिए कांची नदी भी दाएं ओर से मिलती है, बस आप बाईं ओर से याद रखिए। बाईं ओर से कौन नदी है? एक तो बमनी नदी और दूसरा डुलुंग नदी। और जो भी इसमें एक्सेप्ट दिया है सब क्या हो जाएगा? दाईं ओर से। ये गुदरू नदी भी दाईं ओर से है, खरकई नदी भी दाईं ओर से है, बमनी नदी बाईं ओर से है। ठीक है, तो इसमें जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये क्या? ऑप्शन नंबर ए। जितनी भी इसमें नदियां हैं सब जो है कहाँ से? दाईं ओर से आती। ठीक है, स्वर्ण रेखा में मिलती है। अच्छा, यहाँ चर्चा दिया है कि अमानत नदी, अच्छा अमानत नदी जो है ये किसका सहायक नदी है आप बताइए। अमानत नदी जो है ये उत्तरी कोयल की सहायक नदी है, उत्तरी कोयल की सहायक। और ये कहाँ से निकलती है? ये चतरा सिमरिया से निकलता है। और एक लीलाजन नदी है या निरंजना नदी है, वो भी चतरा सिमरिया से निकलती है। ठीक है, हरमू नदी कहाँ से निकलता है? हरमू नदी कहाँ से निकलती है?
ये भी हरमू नदी है, ठीक है, हरमू नदी भी जो है रांची से निकलती है। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए जो होगा करेक्ट आंसर होगा। स्वर्ण रेखा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? तो कौन सा होगा सबसे बड़ा सहायक नदी? खरकई नदी, ठीक है। और ये जो है कहाँ से? मयूरभंज से निकलती है, मयूरभंज से निकलती है। और मयूरभंज कहाँ पर पड़ता है? उड़ीसा में, ठीक है। करकरी नदी हो गया, तो करकरी नदी में कौन सा वाटरफॉल है? डक्स वाटरफॉल, ठीक है। राड़ू नदी में कौन सा वाटरफॉल है? जौना वाटरफॉल। और कौन सा, इसको जो है गौतम धारा भी बोलते हैं। और इसमें कौन सा वाटरफॉल है? और एक वाटरफॉल है ना, lower Sita, lower Sita waterfall. Kanchi नदी में क्या हो गया? दसम वाटरफॉल, दसम वाटरफॉल हो गया। फिर रिमिक्स वाटरफॉल हो गया, ठीक है। Next question and the last question कि स्वर्ण रेखा नदी पर बनने वाला कौन सा कृत्रिम झील है? तो कौन सा? डिमना लेक। डिमना झील जो है कृत्रिम झील है। ये झील कहाँ पर है? ये धनबाद में है। तोपचांची झील, उद्धव झील कहाँ पर है? साहेबगंज में है। और ये झील कहाँ है? रांची झील रांची में पड़ेगा। अच्छा, स्वर्ण रेखा में जो इंपॉर्टेंट डैम है कौन कौन सा है? डैम्स कौन कौन सा है इसमें? एक तो हो गया गेतलसूद डैम, ठीक है, गेतलसूद डैम हो गया। फिर चांडिल डैम हो गया सरायकेला में, उड़ीसा में गालूडीह डैम, ठीक है, गालूडीह डैम, ठीक है। और ये गेतलसूद डैम जो है ये रांची के पास पड़ता है, ठीक। तो ये इंपॉर्टेंट कितने क्वेश्चंस हैं? 15 क्वेश्चंस है जो स्वर्ण रेखा नदी के रिस्पेक्ट में बनेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप LIKE, SHARE और SUBSCRIBE करना ना भूलें। Thanks for watching working thoughts.